guar ki sabji तो आपने कई बार बनाई होगी, लेकिन आज इस तरह से जो मैं बनाने वाली हूँ अगर वैसे बनाएंगे तो बच्चे भी इसे मांग मांग के खाएंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो एक kadhai में दो टेबलस्पून जितना ऑयल गरम कर लेंगे, आधा टेबलस्पून धनिया के बीज डालेंगे यानी कि कोरिएंडर सीड्स। कोरिएंडर सीड्स सब्जी के टेस्ट को पूरी तरह से बदल देगा, तो ये ज़रूर से डालें। आधा टीस्पून जीरा ऐड करेंगे। गैस की आंच को मीडियम रखें। अब हमने जो जीरा और धनिया ऐड किया है वो अच्छे से फूलने लगेगा और धनिया जो ऐड किया है उसकी वजह से बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। तो ये टाइम पे हमें इस तरह से एक सेकंड के लिए इसे हम सोते कर लेंगे। इसमें हम ऐड करेंगे एक टेबलस्पून हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट। इन्हें भी अच्छे से एक सेकंड के लिए इस तरह से सौते कर लेंगे। अदरक मिर्ची की वजह से इसमें बहुत ही अच्छा फ्लेवर आया है। इसमें मैंने कुछ कड़ी पत्ता, एक चौथाई चम्मच हींग और एक मीडियम साइज़ का प्याज इस तरह से कट करके डाला है। प्याज को पूरी तरह से ब्राउन होने तक पकाना है। अब इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, इससे बहुत ही अच्छा कलर आएगा। दो छोटा चम्मच लाल तीखा, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड करेंगे और इन मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इन सारे मसालों को हम एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे ताकि इसमें जो मसाले का टेस्ट है वो पूरी तरह से बैठ जाए। अब यहाँ पे मैंने आधा किलो यानी कि पाँच सौ ग्राम जितना गवार लिया है, उसे इस तरह से छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। अब इन्हें भी हम इन सारे मसालों के साथ ऐड करेंगे और ऊपर से हम स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। और यहाँ पे हमने तीन टेबलस्पून जितना पानी ऐड किया है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर ले। मैंने दो से तीन मिनट के लिए इसे इस तरह से मिलाते हुए पकाया है। यहाँ पे हम ढक्कन लगा के मीडियम आंच पे दस मिनट के लिए इसे पकने देंगे। तो दस मिनट हो चुकी है। अब इन्हें एक बार मिक्स कर ले और अच्छे से एक बार चेक करें कि ये अच्छे से पकी है या नहीं। तो ये देखिए, मैं आपको बताती हूँ। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छे से पक चुकी है। बिना कुकर के हमने kadhai में गवार को बहुत ही अच्छे से पकाया है। अब इसमें हम ऐड करेंगे दो टेबलस्पून फ्रेश किसा हुआ नारियल, फ्रेश धनिया पत्ता। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर ले। किसा हुआ नारियल सारी सब्जियों में अच्छे से मिक्स होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ों की वजह से सब्जी में इतना अच्छा फ्लेवर आया है और खुशबू इतनी अच्छी आ रही है कि सच मानिए मैं आपको बता नहीं सकती। तो ये सब्जी अगर आप रात को गवार को काट के रख दें और सुबह ये आपको बड़ी आसानी से ऑफिस के लिए टिफ़िन में या बच्चों के टिफ़िन में देने के लिए बहुत ही आसान सी और बहुत ही टेस्टी मज़ेदार सी सब्जी है ये। तो इस सब्जी में देखिए ये बिल्कुल ही हमने पानी भी ऐड नहीं किया है और सिर्फ दो से तीन टेबलस्पून पानी जितना ऐड किया था वो भी पूरी तरह से ये ड्राई हो चुकी है। अब इसमें हम दो मिनट के लिए ढक्कन लगा के धीमी आंच पे इसे छोड़ देंगे। तो ये क्या होगा, इससे ना पूरा जो फ्लेवर है उस सब्जी में अच्छे से बैठ जाएगा। अब यहाँ पे मैंने गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। अब इन्हें एक बार अच्छे से मिला ले।
ये देखिए बहुत ही अच्छे से पक चुकी है, बिल्कुल ही पानी नहीं है। और सच मानिए बच्चों को ये इतनी पसंद आएगी कि हमेशा ये इसी तरह की सब्जी खाना पसंद करेंगे। तो मेरे यहाँ पे अगर ड्राई सब्जी खानी है गवार की तो मैं हमेशा इस तरह से ही बनाती हूँ और बच्चे भी बहुत ही प्यार से खाते हैं। इस सब्जी में हमने जो आखा धनिया डाला है उसका भी जो बीच बीच में टेस्ट आता है, बाइट का टेस्ट, वो भी बहुत ही बढ़िया होता है। तो आज की मेरी ये रेसिपी आपको कैसी लगी?